और सलाई से बनाई है तीन इसमें पर खुरी और कुले बनाने के लिए yes three axon षब्सक्रिय साइबाने के लिए डेखिए दस नमबर की सलाई है मरनाई मेरी श्वजोश्स radi 20 फंदे डालने के बाद 20 फंदे डालने के बाद तो सबसे पहले हम एक सलाई को उल्टा निकालेंगे एक फंदा मैंने ऐसे हितार लिया अगर आप चाहें तो उसको बना भी सकते हैं कि तीसरा फंदा बनाया कि चार कि पांच कि छे कि साथ कि आठ नू दस ग्यार बार तेर चौदा पंदर सोल सत्र तार अच थारा पंदर निस पर यह लास्ट हमारा होगा देश ठीक है इस तरीके से एक सलाई हमने उल्टी उल्टी निकाली वाइट कलर से अब देखिए अब मैं इसमें दूसरा गोर्ट जॉइन करूंगी जो है मेरे पास पिंक कलर इसको जोइन करूंगी अब इसको उल्टी साइड से जोइन करेंगे देखिए हमारी उल्टी साइड है वाइट की सिर्फ दोनों द्धागों को साथ लेकर चलेंगे दोनों को एक साथ ले लेंगे इससे क्या होगा हमारा द्धागा निकलेगा भी नहीं और साथ में बन दी जाएगा जितना भी एक्स्टा सेड़ है मैं इसको कट कर दूंगी और सभी 20 फंदों को हम उल्टा बना लेंगे 19 फंदे उल्टे बनाएंगे और जो हमारा लास्ट का फंदा होगा उसको हम सीधा रखेंगे सीधी तरफ से हम इसको जॉइन क्यूं नहीं करते हैं मैंने इसमें वाइट कलर के एक ही सलाई क्यूं बनाई है अगर हम सीधी तरफ से इसको जॉइन करते तो यह बला जो पार्ट है यह जो हमारा फ्रेंट साइड में आता है इसलिए मैंने इसको बैक साइड से जॉइन किय तो फिर यह अच्छा दिखाई नहीं देगा है कि यह 19 फंदे मेरे उल्टे होगी अब देखे दागा पीछे करूंगी और जो लास्ट का फंदा है उसे मैं सीधा बना लोगी तो यह हमारी उल्टी रो बनके कम्प्लीट होगी अब यहां से इसको इस तरीके से लेंगे और पूरी रो को बना देंगे हैं कि पूरी से लाइब 20 फंदे हैं 20 को मुल्टा कर देंगे कि अब कि व्यक्ज़ाइसे विम्ली बनाई है और फ्रंट साइड से भी हम बनेंगे कि अश्छा देखे दागा पीछे करेंगे और लास्ट का फंदा इसे मैं सीधा उना लोगी इस तरीके से इसकी बैक साइड पर हूँ और यहां पर दूसरा जोइन करूंगी जो है मेरे पास ग्रीन कलर का इस तो पहला फंदा हम यहां से इस तरीके से करेंगे इसको का अब दूसरे जोइन करेंगे जो हमारा दूसरा फंदा है उसको हम यहां से जोइन करेंगे पहला फंदा मैंने रैड का ही रहने दिया है और दूसरे फंदे से मैं इस ताहिए को मेरा दूसरे गलर उसको जोइन किया है और सबी फंदों को उल्टा बना दूंगी और जो मेरा लास्ट को फंदा है सिर्फ वह मेरा सीधा रहेगा अब देफिए अम मैं इसके दूसरी साईड में उतार लेंगे अब दूसरे फंदे को इलटा बनाएंगे 20 फंदे हैं 20 मैं से 19 को हम इलटा उलटा बनाएंगे और ли लास्ट क को मारो 20けて को बनाएब उसको हम सीधा बनाएंगे अब देखें यह लाइन हमारी पूरी हो चुके सलाई मैंने कम्प्रीट कर लिए और यहां से हम क्या करेंगे यह जो हमारी दो कलर हैं रेड और ग्रीन दौनों को यहां पर मैं कट कर दूँगी थोड़ा से लंबा रखेंगे इस तरीके से दोनों को अलग कर दिया है कट करके और अब यहां से हम वाइट कलर चलाएंगे तो वाइट कलर के लिए देखिए पहला फंदा है दोनों फंदों को हम साथ में ले लेंगे अगर आप चाहे तो इनमें नोट भी लगा सकते हैं अगर नहीं लगाने तो आप इस तरीके से साथ में ले लेजिए उल्टा बनाएंगे इस तरीके से ऐसे हम चड़ाते जाएंगे इसको करने के बाद मां फ्रेंट साइड बढुं प्रेंट साइड करनाया एक फंदा हम सीधा बना लेंगे इस तरीके से एक और दो फंदों को उल्टा कर लेंगे ठीक है और अब हम बेके फंदा अपनी तरफ है इसको इस तरीके से जाली बनानी है तो जाली हम कैसे करेंगे फंदा अपनी तरफ रखेंगे और सीधा बनेंगे एक फिर से धागा आगे लिया और दो इधर हमारी दो जाली होगी ठीक है अब एक फंदा हम सीधा बनेंगे और फिर से धागी को आगे लेकर आएंगे एक जाली बनाएंगे दहागी को आगे लाएंगे और एक जाली बनाएंगे अब यह जो फंदा है जिस पर हम जाली बना रहे हैं अब उस फंदे को भी हम काउंट करेंगे तो एक जाली भी बनी और एक फंदा भी हमने काउंट किया ढाँ मैं दो हो तीन कर चार अब यह 4 अनुदे मैं से साधा बना दी ऑच सा च तीब आई को अधिये कई थो ़ेको अगे लेख कर आएगे अगश्म इंगि मुद नाइगे दूसरे उसरी पर फिर से जाली बनाएँ ही रच हम करेंगे दो जाली हो गई अब एक कहस्य ना वनेंगे फिर से यह फंद कीजरें के ठीस चार्वा हमारे पास तीन पंदी पन्ध Mr.com कि दौ कि जो लास्त का फंदा है उसे हम सीधा बनाइंगे अब यह ब्रूंध इक यह ना चाहर। और बेक साइट से हम बना रहे हैं तो जो हमारी जाली का फंदा है वो भी बनेगा उसको भी हम उल्टा ही बनाएंगे तो मैं इसको कम्प्लीट कर लेती हूँ सलाइवा ने पुरी कम्प्लीट कर लिए और फंट साइट पर आगी है विप एक फंदा हम इस सीधा बना लेंगे तो इक फंदे को इल्टा बनाएंगे और थागे को पीछे करेंगे फिर से एक फंदा हम सीधा बना लेंगे इस तरीके से और फिर से धागे को आगे लेकर आएंगे और एक जाली बनाएंगे इस तरीके से फिर से धागे को आगे लेकर आएंगे और इस तरीके से सीधा बनाते हुए इसके उपर होकर बना देंगे तो हमारी ये जाली बनाएंगे दो जाली बनाएंगे एक फंदे को फिर से सीधा करे तोटल हमने इसमें दो जाली बना दी है दो जाली हमने इधर बनाई दो जाली इधर बन तो टोटल हमारे पास चार जाली होगी ठीक है और अब यहां से क्या करना है जो हमने जिस पर जाली बनाई है इस वाले फंदे पर इसको भी हम काउंट करेंगे तो एक हो गया दूसरा सी सेधा बनाएंगे और यह जाली थेl galaxy की बनाकूदेश भादन है अब फिर से धागे को अपनी तरफ लाएंगे और एक जाली बना देंगे एक फिर से ठागा अपनी Talk दोणे और एक फंद्या सीधा को फिर से धागा अपनी तरफ का हम एक जली धागा फिर से त्यांट है कि दूसरी जली अब देक हमारे पास तीन फंद्य बचे तो तीन फंद्य को इस तरीके से बनाएंगे, एक फंदा उल्टा, दूसरे फंदे को उल्टा बना देंगे, और तीसरे फंदे को सीधा बना देंगे, और उल्टी तरफ से पूरी सलाई हमारी उल्टी जाएगी, जो और हमारी जाली वाले फंदे हैं, उनको भी हम उल्टा बना लेंगे, इस तरी प्रसह का त्रशसेख तरकि इसंट के सब्सक्राइब कर जाए और penday को फोलें जायें गेниफ कीशा piss एक और मंगें दैसे में terceल that was तो P अब स्टिन फंदे छाली का और दोंदे हमने सीधे बनाए फिर से धागा आगे लाएंगे एक जाली फिर से बनातेंगे अब 1 फंदा सीधा बनाएंगे तो यहां पर यह दोंदें हो गए ठीक Disda तरफ लाएंगे एक फंदा जाली का बनाया और एक फंदे को हमने सीधा बनाया यह पर फिर से देखिए यहां पर दो तीन फंदे हो गए हमारे पास ठीक है एक हमने जाली बनाई और दो फंदे हमने बनाई फिर से एक फंदा और सीधा बनाएंगे धागी को आगे लाएंगे और जाली बनाएंगे, फिर से धागा आगे करेंगे और जाली बना देंगे, अब यहां से एक, दो, तीन, चार, और एक पांच, पांच फंदे हमने सीधे बनाएं, जाली बनाएंगे, एक, फिर से धागा आगे करेंगे, जाली बनाएंगे, और एक दो और तीन, तीन फंदों को हम सीधा बना देंगे, जाली बनाएंगे, एक धागा आगे करेंगे, दूसरी जाली बनाएंगे, एक फंदे को हम सीधा बना देंगे, ठीक है, फिर से देखिए, एक दो फंदों को उल्टा बनाएंगे, धागा पीछे करेंगे और एक फंदे को स ओल्टी सलाई को पूरा उल्टा करें फ्रंट साइड पर हूँ एक फंदे को सीधा बनाऊँगी और दो फंदे उल्टे बनेंगे क्योंकि यह हमारी बटन पट्टी के फंदे है यह आप रचे देखिए एक फंदा बनाया दूसरा बनाया और यह तीन बनाया तो हमारे पास ती है जाली do है का तीन कि चार कर बीच में होगी फिर एक जाली बनाएंगे भागे को आगे लाएंगे में यहसा अभिर अब काूंट करेंगे इस फंदे को भी हम नाए है एक फंदा हमारे जाली के साथ वाला दो तीन चार पांच छे साथ और एक आठ है कि बैक साइड में स्टार्टिंग में चार फंदे रखे थे जो कि बढ़के इसमें चार फंदे बढ़ गए तो इसमें आठ फंदे हो गई ठीक है फिर से देखे जाली बनाएंगे एक धागे को आगे लाएंगे दूसरे फंदे पर जाली बनाएंगे एक फंदा हमारा यह हमें जाली बनाई एक फंदा यह हमारा सीधा है और एक फंदा और काउंट करेंगे दो तीन चार पांच और एक पांच फंदे है ठीक है अब इसको हम आगे लाएंगे जाली बनाएंग एक कि फिर से जाली बनाएंगे दो अब यहांसे काउंट करेंगे एक दो तीन कि एक दो फंदे ऊल्टे एक फंदा सीधा ठीक है और उल्टी चलाई को उल्टा बना तीके सीधी साइड पर हूं तो एक फंदा मैं स्टार्टिंग का सीधा बना लूँगी दो स्व先 एक सीधे सरानी बनाईंगे 1,2,3,4 , और धागा आगे लाएंगे झालन नहीं फिर चधागे करें दूसरी गासफेंगे हृआक बना देंगे अब यहां से काउंट करेंगेने एक है रख है कि तीन छा में छी और एक साथ ऐसा सकॉटल हमारा जान के मालता है तोटल हमारे 8 तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, और एक फंदा इधर से जाली वाला, टोटल हमारे पास दस फंदे हो गया, देखें, इसमें आपको के लिएर दिखाई दे रहा होगा, एक, दो, तीन, तीन जाली बन चुगी है, चौथी जाली बना रही है, दहगा आगे, एक जाली और ये दूसरी जाली, और फंदे सीधे बनाएंगे, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, एक फंदा हमारा ये जाली का हो जाएगा, आठ, फिर से जाली बनाएंगे, एक फंदा जाली का हो गया, दो, तीन, चार, और बार्की दो, फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा, ठीक है, तो इस तरीसी तरीके से में इसमें टोटल, 6 जाले ये बनानी है, तो मैं इसमें छे जाले बना के complete कर लेएगे, अब देखे अब क्या करना है, यहां से, इसमें 6 जाली बना के complete की है, एक नाली बनानी के दो तीन चार पांच छे और एक साथ अब देखिए बाजू के फंदे हम एक बार गिल लेते हैं हमारे टोटल बाजू में 14 फंदे होने चाहिए और बॉर्डर के फंदों को हम चोड़ेंगे जो में लेकिता दीन फंदे में हमारे मंतले मबनने से नहीं कि यहां सेrekहिए इसे थोड़ा सा आइडिया रहे वैसे तो पता चली जाएगा यहां से अब पहले बाजू के फंदों को बनेंगे तो बाजू के फंदों में एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो 10 11 12 13 14 अब इन 14 फंदों को हमें छे सलाईय बनानी इसमें इसमें पलट लेंगे इसको यहीं से बाजू के फंदों को और उल्टी सलाई को बनाएंगे जो हमारी चोदा फंद आठ दों को हम उल्टा बना देंगे तो टोटल छे सलाई हम इसमें कम्प्लीट करेंगे देखे ओल्टी मैंने उल्टी बना दी पूरी यहां से फिर से टर्न करेंगे और एक फंदे को उतारेंगे दूसरे को सीधा बनाएंगे इसी तरीके से मैं छे सलाई कम्प्लीट कर लेती हूं 6 सलाई करने के बाद में आब इसको बॉर्डर वाले लुक देंगे जो हमने बॉर्डर बनाई हैं चार सलाई गए जो यह दो कलर से बनाई है अब हम बनाईगे ठीक है तो पिंक कलर एड़ करूँ है पिंक दिखाई दे रहे होगा वीडियो में जैसे पिंक जैसा है क्योंकि लाइट कलर इसका थोड़ा सा लाइट दा रहा है कि की अल्टी उल्टा बनाऊंगी और सीधी तरीके से दो छीन हम करेंगी ग्रीन कलर से और लास्ट में हम करेंगे वाइट कलों से तरीके से धागे को उपल लेते हो जाएंगे कि दूसरा कलर जोईन करूं भी मेरे पास ग्रीन कलर सेम इसी तरीके से दो सलाईय बनाओं इसमें उर्टी-उर्टी मैं तीनो कलर से दो-दो सलाईय बनाकर इसमें कब्लीट कर ली है दो मैंने रेड की बनाई दो मिरीन की और दो वाइट की ठीक है अब दोछES को बनागी तो टूटल में आपको अधाल तो आज हम देखिए जाली के बाद में छे सलाईय ने वाइट से बनाई है दो सलाईय फिर दो सलाईयां green की तो 10 हो गई और दो सलाईयां फिर से white की बनाई तो टोटल इसमें 12 सलाईयां मैंने बनाई है तो 12 सलाई के बाद में अब देखे इसको बंद करेंगे तो एक ये फंदा है और एक दूसरा फंदा है ठीक है दोनों को एक साथ इस तरीके से बंद करेंगे एक साथ बनादियों एक तरीके पंदा कांब हो घया तर इसे साथ को वापस सैकि बनादियोंगों को एक साथ बना देंगे इस तरीके से हमारा पूरा बंद होता जाएगा तो बाज हमारी अलग हो जाएगी चेट दोखन के किया फिर से दोखना को एक किया वापस सल्डाई में डालेंगे एक फंदा और ले लेंगे आप दोनों को एक साथ बंद कर देंगे इस तरीके से बाजू मह स्कुल कर देंगे ही में सिसका है कि देगे हैं हमारी ब् Period कर तैयार हुगे में इस तरीके से यह बाजु बनाई गए उसी तरीके से हमद्सिर्व Edu ‫वाजına तैयार कर लें इसे था बाजु दोनुह तैयार हो चुकी है अभ यह जो को ने तीन पार्ट बच दो फ्रेंट के और एक है कि तीनों को एक में कर लिया अगर आप चाहे तो पूरो वाइट पड़ सकते। यह दोनों कोलर भी इसमें लगा सकते फिर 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 पूरी वाइट की परूंगी क्यों हमारी जॉइन करना है यहां से कि स्टार्टिंग सही हम लगाएंगे इसमें पहले मैं अपना बैड कलर लगा हुआ है कि अगर इसमें वाइट के और आगे हम बनाएंगे तो फिर हमारी चोली का यह वाला पार्ट है फ्रेंट और बैक का यह बढ़ा हो जाएगा ठीक है तो यहीं से स्टार्ट करूब है देखें, रेड कलर लगा लूँँगी, और पूरी सलाई को उल्टा बनाऊँगी, दोनों फंदों को एक साथ लेंगे, ये देखें, दो धाके हैं मेरे पास, ये मैं इसलिए चला रही हैं, दोनों को एक साथ मैं, क्योंकि ये इसमें मुझे नॉट लगाने की जरूद नहीं पड़ेगी इस तरीके से, और जब हम इसको सीधी साइट से बनाएंगे, तो हमारे दो फंदे आ रहे हैं, दोनों को हम एक साथ बना देंगे, एक्स्ट्रा बचेगा, हम इसको कट कर देंगे, यहां से बना दिया, अब इसको जोइन करेंगे, तो इसमें मैं दो सलाई है, रैट की, दो गिरीन की सीधी सीधी बनाऊंगी, और दो बनाऊंगी फिर वाइट की, ठीक है, पहले रैट की, फिर बीच मैं दो वाइट की बनाऊंगी, और फिर उसके बाद मैं दो गिरीन की, तो मैं इसको कम्प्लीट कर लेती हूँ, नहीं तो अक्ट्रहिस ट्यू job में सब्सक्रयूं को सब्सक्राइब्स में पारी कई इस की सब्सक्राइब gewirr at work with the Hospice P सब्सक्राइब के इस लिए ओट दिखा सब्सक्राइब क्योंकि इसे अभी हम बंद नहीं करेंगे जब इसका गहरा बनेगा तो मैं इसको अटेच करना आपको बताऊंगी कि इसको अटेच किस तरीके से करते हैं अभी तक जित्ती में मैंने सलाई से ड्रेस बनाई है उसमें चोली और गहरा दोनों ही अलग लग दिखाए हैं ठीक है